हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं CHSL के GK के क्वेश्चंस पे वार। और दोस्तों जैसा कि आपको पता है ये डेली क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे रात को 11 से 12 बजे। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों सभी को भर भर के यहाँ पर गुड इवनिंग, यस सभी को गुड इवनिंग। तो चलिए दोस्तों इसको स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, एक बार फटाफट से शेयर कर देंगे जिससे सभी लोग यहाँ पर जुड़ सके और हम इस सेशन को स्टार्ट कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों मोटिवेशनल कोट के साथ। अच्छे रिजल्ट लाने के लिए बातों से नहीं रातों से लड़ना पड़ता है। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, जो अपनी तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने अपने सपनों को पूरा करना है, वो दोस्तों रुकेंगे नहीं, वो हमेशा तैयारी में लगे रहेंगे और रात दिन एक करके दोस्तों वो क्या ले लेंगे, सिलेक्शन। और दोस्तों इस सिलेक्शन के लिए मेहनत करनी होगी, साथ में स्मार्ट वर्क करना होगा। और इसीलिए दोस्तों हम लोग डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे रात को ग्यारह बजे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब यहां पर आप लोगों से कुछ पूछ रहे हैं, आर you ready? तो एक बार फटाफट से यस टाइप कर दीजिए, जिससे सभी लोग यहां पर यस करते ही अपन बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। तो यहां पर यस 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 आ रहा है, तो बढ़ते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन के साथ। और पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर यह रहा। दोस्तों यहां पर पूछा गया है which of the following statement is correct about mitochondria. दोस्तों आपको बताना है माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ठीक है, mitochondria is present only in bacteria, mitochondria is present in all living cell, mitochondria is not bound by any membrane, और mitochondria with outer sorry without outer is known as mitochondria. तो दोस्तों आपको बताना है यहां पर क्या होता है। दोस्तों लास्ट ऑप्शन जो है यहां पर यह कहा गया है जो माइट्रोकॉन्ड माइटोकॉन्ड्रिया है वो विदाउट आउटर जो लेयर होती है उसको हम लोग माइक्रोप्लास्ट कहते हैं। ये आपको शायद दिख नहीं पा रहा है, बट यहाँ पे दिया गया है कि जो दोस्तों आउटर लेयर होती है माइटोकॉन्ड्रिया की, अगर उसमें ना हो तो उसको हम लोग माइक्रोप्लास्ट कहते हैं, या फिर माइटोप्लास्ट, सॉरी माइक्रो नहीं माइटोप्लास्ट होगा। क्या होगा दोस्तों, माइटोप्लास्ट होगा। ठीक है, तो ये ऑप्शन में दिया है। तो यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी सभी लोग बताएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सबके अलग अलग ऑप्शन आ रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों जितने लोग यहाँ पर फोर ऑप्शन कह रहे हैं, फोर ऑप्शन उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, फोर ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। मतलब दोस्तों जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसको विदाउट अपर लेयर दोस्तों या आउटर लेयर, उसको हम कहते हैं माइटोप्लास्ट। क्या कहते हैं दोस्तों, माइटोप्लास्ट कहते हैं, ये याद रखिएगा। ठीक है, अब दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया की अगर हम बात करते हैं तो उसको हम लोग power house of the cell भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, power house of the cell कहते हैं। क्यों कहते हैं पावर हाउस दोस्तों, क्योंकि ये एनर्जी फॉर्म करता है दोस्तों in the form of ATP, adenosine triphosphate के फॉर्म में। अगर माइटोकॉन्ड्रिया की हम बात करें दोस्तों, इसका डायमीटर जो होता है दोस्तों 0.5 से लेके 1 माइक्रोमीटर होता है। कितना दोस्तों, 1 माइक्रोमीटर होता है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चले अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, the name of which element is derived from an Anglo Saxon word and its symbol comes from Latin word ऑरम। दोस्तों यहाँ पर किस तत्व का नाम यहाँ पर आंग्ल सैक्सन शब्द से लिया गया है और इसका प्रतीक लैटिन शब्द ऑरम से आया है? क्या वो आर्गन है, गोल्ड है, एल्यूमिनियम है और सिल्वर है? जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे। ऑरम से तो दोस्तों पता ही चल गया होगा। यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए गोल्ड, गोल्ड, ओके। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू के साथ जा रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे की तरफ। बहुत बढ़िया, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? गोल्ड होगा, क्योंकि ऑरम मतलब दोस्तों गोल्ड ही होता है, क्योंकि एयू से रिप्रेजेंट किया जाता है। किससे दोस्तों? एयू से इसको प्रेजेंट करते हैं हम लोग। इसका दोस्तों atomic number, atomic number gold का कई बार पूछ लिया जाता है आपसे, तो दोस्तों एटॉमिक नंबर कितना होता है? 79, ये याद रखिएगा। गोल्ड दोस्तों सबसे ज्यादा डक्टाइल, डक्टाइल मतलब जिसको हम लोग वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट, वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं। एक ग्राम दोस्तों आप गोल्ड ले लीजिएगा, दो किलोमीटर की आप वायर खींच सकते हैं। ठीक है, अगर मैं बात करूं दोस्तों ये सबसे ज्यादा मेलिएबल भी होता है। मेलिएबल मतलब दोस्तों जिसको आप पीट पीट के शीट में बदल लें। एक ग्राम गोल्ड को दोस्तों आप एक मीटर स्क्वायर के शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये भी आपको याद रखना है। चले, और दोस्तों गोल्ड की दोस्तों खोज कब हुई थी कई बार पूछ लिया जाता है, तो इसको दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली 700 बीसी के समय में खोजा गया था, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलते हैं आगे की तरफ। अगला दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों क्वेश्चन यहां पर पूछा गया, Haleem Khan is associated with which of the following classical dances. दोस्तों हलीम खान निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? क्या वो मोहिनी अट्टम से हैं, कथक से हैं, कुचिपुड़ी से हैं या फिर भरतनाट्यम से हैं? हलीम खान दोस्तों ऐसे सवाल आपसे बार बार पूछे जा रहे हैं एग्जाम में आर्ट एंड कल्चर के, तो फटाफट से सभी लोग बताएंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर कह रहे हैं sir option number two three, okay, तो थ्री। चलिए दोस्तों जितने लोग यहाँ पर थ्री थ्री कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा कुचिपुड़ी, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों संगीत नाटक अकेडमी जो है दोस्तों, कौन सी संगीत नाटक अकेडमी की अगर मैं बात करूं दोस्तों, इन्होंने दोस्तों आठ डांसेस को, कितने दोस्तों, आठ डांसेस को एज अ क्लासिकल डांस बताया है। ठीक है, जिसमें से दोस्तों मोहिनी अट्टम और कथकली, कथकली कहाँ का है दोस्तों? केरला का है। कहाँ का दोस्तों? केरला का है। थोड़ा सा और ऊपर की तरफ आ जाए दोस्तों, तमिलनाडु का भरतनाट्यम, भरतनाट्यम कहाँ का है दोस्तों? तमिलनाडु का है। ठीक है, तमिलनाडु का, ये याद रखिएगा। फिर उसके ऊपर थोड़ा सा और ऊपर आ जाए दोस्तों, कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी कहाँ का है दोस्तों? कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश का। कहाँ का दोस्तों? आंध्र प्रदेश का है। फिर उसके बाद थोड़ा सा और ऊपर आ जाए दोस्तों, उड़ीसी, उड़ीसी कहाँ का है दोस्तों? उड़ीसा का है। कहाँ का दोस्तों? उड़ीसा का है। ठीक है, और उसके ऊपर थोड़ा सा आ जाए कथक, कथक कहाँ का है दोस्तों? यूपी का है। कहाँ का है दोस्तों? कथक जो है यूपी का है। सतरिया, सतरिया कहाँ का है दोस्तों? सतरिया आपको मिलेगा असम का। ठीक है, तो हो गए क्या दोस्तों आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात हुए हैं, एक छूट रहा है जो कि मणिपुरी है। क्या दोस्तों मणिपुरी, मणिपुरी कहाँ का है दोस्तों? मणिपुर का है, ये भी आपको याद रखना है, ये भी पूछा जा सकता है। तो ये आठ दोस्तों क्या है? शास्त्रीय नृत्य हैं। ठीक है, चलें आगे, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए तो फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों यहां पर पूछा गया the current in the bulb will stop flowing. दोस्तों बल्ब में विद्युत धारा प्रवाहित होना बंद हो जाएगा कब? दोस्तों when the conductor is on, if the circuit is broken, when the switch is turned on और if the if there is a magnetic field. तो फटाफट से सभी लोग बताएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल है।
Yes, option number B B B. दोस्तों जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं उनका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? If the circuit is broken, दोस्तों यदि ये परिपथ टूटा हुआ होगा तो दोस्तों सर्किट कंप्लीट नहीं होगा तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं हो पाएंगे और फ्लो नहीं होंगे तो विद्युत धारा नहीं फ्लो हो पाएगी। ठीक है, देखिए दोस्तों ये है बल्ब सिंबल, यह है बैटरी का सिंबल, ठीक है, यहाँ पे स्विच लगी होती है, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं ये नेगेटिव जो छोटी वाली लाइन होती है इसको क्या कहते हैं, नेगेटिव टर्मिनल, और ये जो बड़ी वाली लाइन है इसको हम कहेंगे पॉजिटिव टर्मिनल। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा भी जाता है कि छोटी लाइन को क्या बोला जाता है या किसको दर्शाता है। ठीक है, और दोस्तों अगर हम बात करते हैं करंट की यूनिट क्या होती है दोस्तों, एम्पियर होती है। क्या दोस्तों, एम्पियर होती है। और आखिर करंट होता क्या दोस्तों, करंट होता है I is equal to Q by T. Q by T मतलब दोस्तों यहाँ पे क्यू जो है दोस्तों ये है चार्ज, चार्ज, चार्ज की यूनिट क्या है दोस्तों, कूलम्ब है। ठीक है, और टी, टी मतलब टाइम, टाइम है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल के लिए। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी मित्रों को बता देना चाहता हूं जो भी यहाँ पे दोस्तों जीडी की और सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों आपको अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि Testbook लेकर आया सुपर कोचिंग, जहां पर दोस्तों आपको 15 से भी ज्यादा कोर्सेज प्रोवाइड किए जा रहे हैं सीएचएसएल बैच में। ठीक है, हजार से ज्यादा लाइव क्लासेस है, 100 से ज्यादा स्टडी नोट्स और 1100 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट। और दोस्तों अभी आपको बढ़िया सा ऑफर मिल रहा है जिसका आप फायदा उठा सकते हैं। 2499 का जो कोर्स है दोस्तों आप उसको ले सकते हैं 299 में। सिर्फ आपको करना क्या होगा, कूपन कोड अप्लाई करना होगा। कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो आप मेरा Gaurav M, G A U R A V M. जैसे ही आप दोस्तों इसको अप्लाई करोगे दोस्तों आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा और आप सीएचएसएल की प्रिपरेशन और भी तेजी से कर पाओगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इसी वीडियो के नीचे आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन में दोस्तों मिल जाएगी, सॉरी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, लिंक में डिस्क्रिप्शन नहीं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी और उसको आपको क्लिक करना है और कूपन कोड यूज करना है गौरव एम। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के लिए। दोस्तों Maithili Thakur and Lydian Nadaswaram were bestowed with Surjyotsna national music award in dash. दोस्तों मैथिली ठाकुर और लिडियन नादास्वरम को सूरज्योत्सना राष्ट्रीय संगीत पुरस्कार डैश से सम्मानित किया गया। कब किया गया? 2021, 20, 19 और 18। बहुत बढ़िया, यहाँ पर 21 21। चलिए तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर 2021 कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे की तरफ। बहुत बढ़िया, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, 2021 करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए, famous folk dance Gulabo Sapera was conferred Padmashri award for her contribution to which of the following dance of forms. दोस्तों यहां पर पूछा गया प्रसिद्ध लोक नृत्यांगना गुलाबो सपेरा को निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली में उनके योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित की गई थी या किया गया था? तेरा तली, कलबेलिया, घूमर और भवई। फटाफट से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पे सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं। ठीक है, कोई कलबेलिया कह रहा है, ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पे कलबेलिया कलबेलिया कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, कलबेलिया करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों ये सारे के सारे जो डांस है दोस्तों ये राजस्थान में परफॉर्म किए जाते हैं। ठीक है, कहाँ पे दोस्तों, राजस्थान में परफॉर्म किए जाते हैं, ये आपको याद रखना है। अब देखिए दोस्तों सवाल ये उठता है दोस्तों कि तेरह तली जो है दोस्तों ये कौन सा ट्राइब परफॉर्म करता है, तो दोस्तों कमर ट्राइब। क्या दोस्तों एक ट्राइब है, एक जनजाति है जिसका नाम है कमर, तो वो इसको परफॉर्म करती है, ये भी आपको याद रखना है। कलबेलिया दोस्तों आप लोगों के सीजीएल में 9 तारीख को, 9 दिसंबर को पहली शिफ्ट में पूछा गया था कि कलबेलिया कौन से राज्य का है, तो दोस्तों राजस्थान का है। कौन सी ट्राइब परफॉर्म करती है, तो कलबेलिया ट्राइब का नाम भी कलबेलिया है। घूमर डांस दोस्तों अगर हम बात करें इसको कौन परफॉर्म करता है, भील ट्राइब परफॉर्म करती है। कौन सी दोस्तों, भील ट्राइब करती है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों राजस्थान में और कौन सा डांस आपको देखने को मिलेगा, चकरी डांस। कौन सा दोस्तों, चकरी। घूमर तो हमने डिस्कस कर लिया है, कलबेलिया डिस्कस कर लिया है। गैर डांस कौन सा दोस्तों, गैर डांस। त्रिपाणी डांस, क्या दोस्तों त्रिपाणी डांस भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। त्रिपाणी और भवई जो डांस है दोस्तों वो आपको गुजरात के कुछ हिस्से में देखने को भी मिलते हैं। ठीक है, आगे बढ़े, वेरी गुड। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, dash is the money which accepted as a medium of exchange because of the trust between the payer and the payee. दोस्तों डैश वह धन है जिसे भुगतानकर्ता और प्राप्तकर्ता के बीच विश्वास के कारण विनिमय के माध्यम से रूप में स्वीकार किया जाता है। Credit money, fiduciary money, fiat money या फुल बॉडीड मनी। जल्दी से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे ठीक है, कंफ्यूजन सा लग रहा है, कुछ लोग स्किप। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं दोस्तों यहाँ पे उनका करेक्ट आंसर होगा। करेक्ट आंसर यहाँ क्या होगा दोस्तों, फिड्यूशरी मनी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला question, who among the following has written the autobiography in the afternoon of time and autobiography. दोस्तों निम्नलिखित में से किसने आत्मकथा in the afternoon of time and autobiography लिखी है? Harivansh Rai Bachchan, Ruskin Bond, R K Laxman और आर के नारायण। जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से सभी लोग बताएंगे। यहाँ पे बहुत बढ़िया, हरिवंश राय बच्चन कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं होगा? ठीक है दोस्तों, जितने लोग हरिवंश राय बच्चन कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएंगे दोस्तों, हरिवंश राय बच्चन जो कि दोस्तों अमिताभ बच्चन जी के पिता हैं। ठीक है, आर के नारायण की दोस्तों पुस्तक कई बार पूछी जाती है जिसका नाम है मालगुडी डेज। क्या दोस्तों, मालगुडी डेज है। और एक और याद रखिएगा दोस्तों, स्वामी एंड फ्रेंड। क्या दोस्तों, स्वामी एंड फ्रेंड दोस्तों इनकी एक पुस्तक है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, तुलसीदास बोरकर। कौन दोस्तों, Tulsidas Borkar, who was awarded with the Padmashri in 2016 was a dash player। दोस्तों तुलसीदास बोरकर जिन्हें 2016 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, एक डैश खिलाड़ी थे। किसके दोस्तों, नाधास्वरम के, सहनाई के, बांसुरी के या हारमोनियम के। दोस्तों सीजीएल में भी आपको इसी तरह के सवाल पूछे गए थे जो अभी लेटेस्ट सीजीएल हुआ था दिसंबर में, ठीक है। तो वहां पे दोस्तों पूछा जा रहा था आपको किसी यहाँ पर दोस्तों म्यूजिशियन का नाम या फिर दोस्तों किसी डांसर का नाम देकर पूछा जा रहा था कि इनको ये पद्मश्री या फिर पद्म भूषण किस ईयर में दिया गया है। तो ऐसे क्वेश्चन जरूर करके जाइएगा। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर, बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग ऑप्शन नंबर फोर कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, हारमोनियम हो जाएगा, ठीक है, हारमोनियम यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अच्छा दोस्तों, दो साल पहले ये दोस्तों न्यूज़ में भी थे, क्योंकि 2018 में इनका निधन, सॉरी चार साल पहले ये न्यूज़ में थे, 2018 में इनका निधन हुआ था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, सितंबर 2018 में इनकी जो है डेथ हो गई थी, ठीक है, तुलसीदास बोरकर जी की, हारमोनियम बजाते थे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, Faster than lightning, my autobiography is the story of which of the following international sprinter? दोस्तों faster than lightning my autobiography निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय धावक की कहानी है? Usain Bolt, Justin Gatlin, Christian Coleman या दोस्तों माइकल नॉर्मन। जल्दी से सभी लोग बताएंगे। यहां पर उसेन बोल्ट कह रहे हैं, ओके ठीक है दोस्तों, जितने लोग उसेन बोल्ट उसेन बोल्ट कह रहे हैं उनका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, उसेन बोल्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर होंगे। दोस्तों ये कौन से देश से पार्टिसिपेट करते हैं दोस्तों? तो ये दोस्तों करते हैं जमाइका से। कहाँ से दोस्तों? जमाइका से। और दोस्तों उसेन बोल्ट जी का सिग्नेचर भी आपने तो देखा ही होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए, लेकिन उससे पहले एक बार फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे दोस्तों, शेयर करेंगे और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, दोस्तों Wadali brothers are famous for which of the following? दोस्तों वडाली ब्रदर्स निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध हैं? क्या वो कर्नाटिक म्यूजिक के लिए, छत्तीसगढ़ी फोक के लिए, सूफी म्यूजिक के लिए या हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के लिए? किसके लिए फेमस है दोस्तों वडाली ब्रदर्स? तो यहां पर ठीक है, चलिए दोस्तों जितने लोग सूफी सूफी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर जितने लोग सूफी ऑप्शन नंबर थ्री कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अच्छा दोस्तों यहाँ पे इनको दोस्तों वदाली ब्रदर्स क्यों कहा गया दोस्तों? एक यहाँ पर दोस्तों विलेज है जिसको सूफी की वदाली कहा जाता है। क्या दोस्तों? सूफी की वदाली या सूफी का वदाली, जो कि दोस्तों अमृतसर में, कहाँ दोस्तों? अमृतसर पंजाब में है, उधर को बिलोंग करते थे, इसलिए दोस्तों इनको वदाली ब्रदर्स भी कहा जाता है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, Who wrote the autobiography entitled I am no Masiha? दोस्तों ये सवाल आपके सीजीएल में भी पूछा गया था कि मैं कोई मसीहा नहीं शीर्षक से आत्मकथा किसने यहाँ पे किसने लिखी है? क्या वो सचिन तेंदुलकर जी ने लिखी है, सोनू सूद ने, या फिर परमहंस योगानंदा ने, या एपीजे अब्दुल कलाम सर जी ने? यहाँ पे सोनू सूद, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग सोनू सूद सोनू सूद कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पे क्या होगा दोस्तों? सोनू सूद। अच्छा दोस्तों, इन्हों इनके साथ को ऑथर्ड कौन थे दोस्तों? तो मीना अय्यर जी थे। कौन दोस्तों? मीना अय्यर जी थे, ये भी याद रखिए। को ऑथर जो थे वो कौन थे? मीना अय्यर, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। सचिन तेंदुलकर जी की दोस्तों एक किताब है प्लेइंग इट माई वे. क्या दोस्तों? प्लेइंग इट माई वे, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों एपीजे अब्दुल कलाम सर जी की पुस्तक कौन सी दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ पर विंग्स ऑफ फायर, कौन सी दोस्तों? विंग्स ऑफ फायर। और कौन सी दोस्तों? टर्निंग पॉइंट, क्या दोस्तों? टर्निंग पॉइंट, ठीक है। यहाँ पे टारगेट थ्री मिलियन, क्या दोस्तों? टारगेट थ्री मिलियन, ठीक है। और फिर दोस्तों यहाँ पर है आ, इनकी और भी ऐसे कुछ किताबें हैं दोस्तों जो आपसे पूछी जा सकती हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, जैसे इग्नाइटेड माइंड भी है दोस्तों, इनकी किताब जो है इग्नाइटेड माइंड है, ये भी पूछा जा चुका है, ठीक है, इग्नाइटेड माइंड। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, who among the following Sadir dancer receive the Padmashri 2022? दोस्तों निम्नलिखित में से किस सदिर नर्तकी को पद्मश्री 2022 में प्राप्त हुआ? सेरिंग नामग्येल, सुलोचना छवन, आर मुथुकमला या दोस्तों थविल। किसको दिया गया है सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है, यहाँ पर कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर नहीं, नहीं दोस्तों अभी तक किसी का नहीं आया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आर मुथुक ममल को दिया गया है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों पद्मा अवार्ड्स की मैं बात करता हूं तो पद्मा अवार्ड्स जो है दोस्तों हर साल दिए जाते हैं। कब दिए जाते हैं? 26 जनवरी को। कौन देता है दोस्तों? प्रेसिडेंट देते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं 2021 में, 2021 में कितने लोग को दिया गया था दोस्तों? 119 लोग को दिया गया था। और 2022 में कितने लोगों को दिया गया? 128 लोगों को दिया गया है, ठीक है। अगर हम बात करें सबसे ऊपर होता है पद्म विभूषण, फिर होता है पद्म भूषण और सबसे नीचे होता है पद्मश्री, ठीक है। अगर मैं पद्म विभूषण बात करूं तो चार व्यक्तियों को दिया गया था, पद्म भूषण दोस्तों सात व्यक्तियों को दिया गया था। और दोस्तों अगर हम बात करें तो 117 व्यक्तियों को दोस्तों क्या दिया गया था यहाँ पर? पद्मश्री से सम्मानित किए गए थे, ठीक है। टोटल कितने हो गए? 117 प्लस सात, 124 और चार, 128, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला सवाल दोस्तों, दोस्तों यहाँ पर कलाम सॉरी कलामंडलम Kalyanikutty Amma was an Indian classical dancer of dash dance form. दोस्तों कलामंडलम कल्याणी कुट्टी अम्मा जो है वो डैश नृत्य रूप की एक भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना थी। सतरिया, मोहिनीअट्टम, उड़ीसी और कथक। बताइए फटाफट से दोस्तों कहाँ के हैं ये, जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे। मोहिनीअट्टम, ओके। चलिए तो दोस्तों जितने लोग मोहिनीअट्टम कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों यहाँ पे? मोहिनीअट्टम करेक्ट आंसर होगा। और मोहिनीअट्टम दोस्तों कहाँ का है? केरला का है, ये हमने बात की थी। दोस्तों सुनंदा नायर जी का भी नाम याद रखिएगा, किसका दोस्तों? सुनंदा नायर जी हैं दोस्तों, वो भी यहाँ पर मोहिनीअट्टम परफॉर्म करती हैं। आपके एग्जाम में दोस्तों अभी सीजीएल में क्या पूछा गया था? कलर फेस डांस। क्या पूछा गया था दोस्तों? कलर फेस डांस आपसे पूछा गया था। कलर फेस डांस कौन सा होता है दोस्तों? कलर फेस डांस कथकली। कौन सा दोस्तों? कथकली होता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, Who received the Nobel Prize in 1906 for recognizing the of the great merit of his theoretical and experimental investigation on the conduction of the electricity by gases? दोस्तों 1906 में गैसों द्वारा विद्युत के संचालन पर अपने यहाँ पे सैद्धांतिक और प्रायोगिक अनुसंधान के विशाल गुणों की पहचान के लिए नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? क्या वो एंद्रे मैरी एम्पियर को दिया गया है, सर जे जे थॉम्सन को, अल्बर्ट आइंस्टीन को, या फिर दोस्तों एलेसेंड्रो वोल्टा को दिया गया है? फटाफट बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं दोस्तों, लेकिन यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों सर जे जे थॉम्सन हो जाएंगे। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सर जे जे थॉम्सन हो जाएंगे। अच्छा दोस्तों, जे जे थॉम्सन जी ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी क्या दोस्तों? फटाफट से बताइए इलेक्ट्रॉन की। ठीक है, इलेक्ट्रॉन की अगर हम बात करें चार्ज की तो दोस्तों माइनस वन पॉइंट दोस्तों one point six seven into ten to the power minus कितना होता है दोस्तों? थर्टी वन होता है या माइनस नाइनटीन होता है, तो माइनस नाइनटीन कूलम। ठीक है, और दोस्तों मास पूछा जाएगा तो nine point one into ten to the power minus twenty seven K G होता है, ये भी आपको याद रखना है, ये आपसे पूछा जाता है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे आपसे बात किया जाएगा नोबेल प्राइज। नोबेल प्राइज की दोस्तों अगर हम बात करें, गठित तो अठारह सौ पंचानवे में ही कर दिया गया था, लेकिन दोस्तों पहली बार दिया गया था उन्नीस सौ एक में। नोबेल प्राइज जो है दोस्तों ये दोस्तों साइंटिस्ट के नाम पर है, किसके दोस्तों? अल्फ्रेड नोबेल के। किसके दोस्तों? अल्फ्रेड नोबेल। ठीक है, जो कि दोस्तों एक स्वीडिश केमिस्ट थे। ठीक है, इनके नाम पर रखा गया है, जिन्होंने दोस्तों डायनामाइट की खोज की थी। किसकी दोस्तों? डायनामाइट की खोज की थी, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों कौन से कंट्रियों में दिया जाता है दोस्तों? स्वीडन और नॉर्वे में दोस्तों दिया जाता है इसको, स्वीडन नॉर्वे। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। कितने फील्ड में दिया जाता है? छह फील्ड में दिया जाता है। उन्नीस सौ एक में दोस्तों आपको याद होगा, होगा यहाँ पे दोस्तों रॉन्गटन जी को, डब्ल्यू रॉन्गटन जी को दिया गया था, जिन्होंने दोस्तों एक्सरे की खोज की थी। किसकी दोस्तों? एक्सरे की। और भारत में सबसे पहले दोस्तों दिया गया था उन्नीस सौ तेरह में। ठीक है, किसको दिया गया था? रविन्द्रनाथ टैगोर जी को लिटरेचर का दिया गया था। ठीक है, कौन से लिटरेचर के लिए? गीतांजलि के लिए। और दोस्तों दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार बाईस में दोस्तों अगर हम लिटरेचर की बात करें तो एनी एर्नॉक्स को दिया गया। किसको दोस्तों? एनी एर्नॉक्स को दिया गया है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलें आगे की तरफ। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। बहुत बढ़िया, अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों यहां पर पूछा गया एक्वारीजिया, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, aqua regia is an acidic corrosive and oxidative mixture consisting of dash volume by volume of concentrated hydrochloric acid and one volume of the concentrated nitric acid often used to dissolve gold and platinum। दोस्तों यहां पर एक्वारेजिया एक अम्लीय यहाँ पे संक्षारक है और यहाँ पे ऑक्सीडेटिव मिश्रण है, जिसमें डैश मात्रा या फिर सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की मात्रा और केंद्रित नाइट्रिक अम्ल की एक मात्रा होती है, जिसे अक्सर सोने और प्लेटिनम को भंग करने के लिए उपयोग किया जाता है। टू, थ्री, वन और फोर, फटाफट से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा।
ठीक है, यहाँ पे बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए थ्री थ्री थ्री, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, थ्री हो जाएगा, क्योंकि देखिए दोस्तों इसमें HCl का रेशियो और HNO3 का रेशियो पूछा है। ठीक है, HCl और HNO3 का रेशियो पूछा है आपको दोस्तों। यहाँ पर बता दिया HNO3 one होगा तो HCl कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। ये ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये आपसे सवाल पूछा जाता है। रेशियो अगर उल्टा पूछ लेगा तो वन इस टू थ्री लिख दीजिएगा, जल्दबाजी में गलत मत करिएगा। ठीक है, चले आगे की तरफ। इसको दोस्तों रॉयल वाटर भी कहा जाता है, एक्वा रीजिया को दोस्तों रॉयल वाटर भी कहते हैं। क्या दोस्तों कहते हैं, रॉयल वाटर। ठीक है, क्यों इस्तेमाल किया जाता है, गोल्ड और प्लेटिनम को यहाँ पे डिसॉल्व करने के लिए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, which compound has chemical formula CHCl3 whose melting point is 209 kelvin. दोस्तों किस यौगिक का रासायनिक सूत्र CHCl3 है जिसका गलनांक 209 केल्विन है? कार्बन टेट्राक्लोराइड या फिर क्लोरोफिनॉल या क्लोरोफॉर्म और क्लोरोइथेनॉल। दोस्तों सीजीएल में आपसे केमिस्ट्री के सवाल में फॉर्मूले बहुत सारे पूछे गए थे, तो फॉर्मूले जरूर अच्छे से करके जाइएगा। यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर जितने लोग chloroform option number C C, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जितने लोग क्लोरोफॉर्म करें उनका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, क्लोरोफॉर्म यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों आप लोगों से क्या क्या पूछा गया था वहां पे। एक दिन आपको सिलेक्ट लाइम पूछा गया था, सिलेक्ट लाइम, ठीक है, C A O H whole twice calcium hydroxide, ठीक है, होल ट्वाइस। दोस्तों एक दिन आपसे लाइमस्टोन, क्या दोस्तों लाइमस्टोन, ठीक है, मार्बल, क्या दोस्तों मार्बल और चौक, ये पूछा गया था, जिसका फॉर्मूला होता है calcium carbonate C A C O three होता है। एक दिन दोस्तों क्विक लाइम पूछा गया था, क्या दोस्तों क्विक लाइम पूछा गया था। क्विक लाइम क्या होता है दोस्तों, C A O calcium oxide होता है, ठीक है, ये सवाल पूछे गए थे। एक दिन बोरेक्स का फॉर्मूला पूछा गया था, किसका दोस्तों, बोरेक्स का पूछा गया था, N A two B four O seven dot ten H two O, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक है, ये आपसे पूछा गया था। एक दिन दोस्तों आप लोगों से बोरेक्स के अलावा और भी ऐसे कुछ फॉर्मूलेज थे जो पूछे गए थे, तो दोस्तों फॉर्मूले को थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे अगर आ गया तो कोई आपको तकलीफ ना हो एग्जाम में, ठीक है। आगे बढ़े दोस्तों, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, सरताज खान, सरवर खान और Swaroop Khan and Mame Khan are famous for which of the following. दोस्तों सरताज खान, सरवर खान और स्वरूप खान और मामे खान निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध हैं? Rajasthani folk music, Hindustani classical vocal, playing percussion instrument और प्लेइंग स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स। फटाफट से यहाँ पे सभी लोग बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे Rajasthani folk music, Rajasthani folk music, तो जितने लोग ऑप्शन नंबर वन कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, जितने लोग सी कह रहे हैं उनका गलत हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा राजस्थानी फोक म्यूजिक। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा। The important singer of dash gharana are Fayaz Khan, Latafat Hussain Khan and Dinkar Kakini. दोस्तों आपको बताना है कि डैश घराने के महत्वपूर्ण गायक फयाज खान, लताफत हुसैन खान और दिनकर ककनी हैं। कौन? पटियाला घराना, मेवाती घराना, आगरा घराना और बनारस घराना। जल्दी से सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कुछ लोग यहाँ पर सी। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर आगरा घराना के साथ जा रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा आगरा घराना, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आगरा घराना को दोस्तों क्वाचा बच्चा घराना भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? क्वाचा बच्चा घराना भी कहते हैं इसको, ये भी आपको याद रखना है, ये भी पूछा जा सकता है। बनारस घराना से दोस्तों आपको पता है कि बिरजू महाराज बिलोंग करते हैं। किस बिरजू महाराज बनारस से कि लखनऊ से? सॉरी लखनऊ से, ठीक है। बिरजू महाराज जो है दोस्तों, बिरजू महाराज लखनऊ घराना से हैं, ये भी आपको याद रखना है। कौन से दोस्तों? लखनऊ घराना से हैं, ठीक है। सबसे पुराना घराना दोस्तों कौन सा है? ग्वालियर घराना दोस्तों ओल्डेस्ट है, ठीक है, ओल्डेस्ट है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों अगले सवाल के लिए। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा दोस्तों, India's men's hockey team beats Pakistan to win a bronze medal in December 2021 at the dash. दोस्तों भारत की पुरुष हॉकी टीम ने दिसंबर 2021 में किसमें पाकिस्तान को हराकर कांस्य पदक जीता था? एशियन चैंपियन ट्रॉफी में, या फिर मोइनुद्दीन सॉरी मोइनुद्दौला गोल्ड कप में, आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में, या गुलाम अहमद ट्रॉफी में? जल्दी से बताइए दोस्तों, दिसंबर 2021 की ये न्यूज़ है, ठीक है, फटाफट से सभी लोग बताएंगे। यहां पर ऑप्शन नंबर वन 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 कह रहे दोस्तों, यहां पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। अच्छा दोस्तों, इंडिया को किसने लीड किया था दोस्तों हॉकी में? तो मनप्रीत जी ने लीड किया था। किसने दोस्तों? मनप्रीत सिंह जी ने लीड किया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, who among the following persons compose the national anthem of India. दोस्तों निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसने भारत के राष्ट्रगान की रचना की है? क्या वो दोस्तों काजी नजरुल है, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, सत्यजीत रे या रविन्द्रनाथ टैगोर? जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर बी, अच्छा फोर फोर फोर, तो नेशनल एंथम बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे जितने लोग आंसर करें फोर फोर, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि नेशनल एंथम की बात की गई है तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी दोस्तों यहाँ पे करेक्ट होंगे। रविन्द्रनाथ टैगोर जी को दोस्तों गुरुदेव का भी पद दिया गया था, ठीक है। गुरुदेव का पद किसने दिया था दोस्तों? तो महात्मा गांधी जी ने दिया था, ये याद रखिएगा। इन्हीं को कविराज भी कहते थे, ठीक है, कविराज भी कहा जाता था, ये भी आपको याद रखना है। इनकी फेमस किताब है गीतांजलि, ठीक है। गीतांजलि को पब्लिश कब किया गया था? 1910 में पब्लिश किया गया था। इनको दोस्तों नाइटहुड का खिताब मिला था, अंग्रेजों ने इनको दोस्तों नाइटहुड का खिताब दिया था 1915 में, जो कि दोस्तों इन्होंने वापस कर दिया था 1919 में जलियांवाला बाग मैसेकर के बाद, ये याद रखेगा। किसकी बात हो रही है? नेशनल एंथम की, ठीक है। हमारा नेशनल एंथम जनगणमन है, जिसको दोस्तों 24 जनवरी, कब दोस्तों? 24 जनवरी 1950।
में एक्सेप्ट किया गया था, ये याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा दोस्तों, अगर नेशनल सॉन्ग पूछ लेता वंदे मातरम, वंदे मातरम दोस्तों किसके द्वारा दी गई है? दोस्तों ये दी गई है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा। और दोस्तों ये कहाँ से लिया गया है? आनंद मठ से लिया गया है। और दोस्तों पहली बार इसको कब सिंग किया गया था? 1896 में इसको पहली बार गाया गया था। किसने गाया था? रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने। अच्छा, नेशनल एंथम पहली बार दोस्तों कब गाया गया था? तो 1911 में नेशनल एंथम गाया गया था कोलकाता में, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। चलिए अगले सवाल पे, चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों अगले सवाल के लिए। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Rajeev Janardhan is an Indian classical dash player of the Imdkhani gharana. दोस्तों यहाँ पर राजीव जनार्दन जो है इम्दखानी घराने के एक भारतीय शास्त्रीय डैश वादक है, तबला वादक, फ्लूट, हारमोनियम और सितार। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, राजीव जनार्दन की बात कर रहे हैं। फटाफट बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं होना चाहिए ऑप्शन नंबर फोर फोर उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलें बहुत बढ़िया, यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। तबला वादक दोस्तों अभी आपने देखा दोस्तों जाकिर हुसैन जो है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फेमस है, ठीक है। अल्लाह राखा कौन दोस्तों? अल्लाह राखा, इनका भी नाम याद रखिएगा, ठीक है। फ्लूट में दोस्तों अगर हम बात करें तो फ्लूट में दोस्तों हरिप्रसाद चौरसिया जी, कौन दोस्तों? हरिप्रसाद चौरसिया जी, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे पन्ना लाल, कौन दोस्तों? पन्ना लाल जो है वो बहुत ही फेमस हैं, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, गुरु मकर ध्वजा दर, सॉरी Dargah was conferred the Padmashri, sorry Daroga was conferred with the Padmashri award for his contribution to which of the dance in India. दोस्तों गुरु मकर ध्वजा दरोगा को भारत में किस प्रकार के नृत्य में उनके योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे? पंथी, साइला, छाऊ और राउत नाच। फटाफट से बताइए दोस्तों किस डांस के लिए इनको दिया गया है, सभी लोग बताएंगे। यहां पर कह रहे हैं सर छाऊ के लिए दिया गया है, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग छाऊ छाऊ कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? छाऊ। छाऊ जो दोस्तों डांस है ये दोस्तों आपको झारखंड में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। आपको दोस्तों मध्य सॉरी पश्चिम बंगाल में, कहाँ पे दोस्तों? वेस्ट बंगाल में भी देखने को मिलेगा और उड़ीसा वाले पार्ट में भी देखने को मिलता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते दोस्तों। अगला सवाल, which red orange pigment found in plants and fruits specially carrots and colourful vegetable act as a powerful antioxidant that can benefit our brain, skin, lungs and eye health. ठीक है दोस्तों, आपसे पूछा गया पौधों और फलों विशेष रूप से गाजर और रंगीन सब्जियों में पाया जाने वाला लाल नारंगी रंग द्रव्य है, एक शक्तिशाली प्रतिऑक्सीकारक के रूप में कार्य करता है जो हमारे मस्तिष्क, त्वचा, फेफड़ों और आंखों के स्वास्थ्य के लिए लाभ पहुंचा सकता है। बेटा क्रिप्टो एक्स कैंटोसेथेनिन या दोस्तों बेटा कैरोटीन या जियांथिन या फिर लूटिन। फटाफट से बताइए दोस्तों क्या मौजूद होता है कैरेट या फिर कलरफुल सॉरी कलरफुल जो फ्रूट्स होते हैं या फिर वेजिटेबल्स। तो बीटा कैरोटीन, बीटा कैरोटीन तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है, बीटा कैरोटीन मौजूद होता है। कैरोटीन दोस्तों जो होता है या हमारे अगर हम बात करें दोस्तों कैरेटीन, एक कैरोटीन होता है, एक कैरेटीन होता है। कैरेटीन दोस्तों एक प्रोटीन है, कैरेटीन, ठीक है। ये दोस्तों हमारे अगर हम बात करें कहाँ पे मौजूद होता है, स्किन और हेयर में, ठीक है, स्किन और हेयर में मौजूद, सॉरी स्किन नहीं नेल्स में, किसमें दोस्तों, नेल्स, नाखून और दोस्तों हेयर में मौजूद होता है, ये भी आपको याद रखना है। देखिए दोस्तों कई बार पूछा जाता है दोस्तों यूरिन का कलर ये, पेल येलो सा दिखाई देता है, क्यों? क्योंकि यूरोक्रोम की मात्रा बढ़ जाती है। किसकी दोस्तों, यूरोक्रोम की, ठीक है। दोस्तों जो ब्लड है, ब्लड रेड दिखाई देता है, ब्लड रेड क्यों दिखाई देता है दोस्तों, तो just because of haemoglobin, haemoglobin में दोस्तों आयरन है, ठीक है, जिसकी वजह से ये रेड दिखाई देता है। दोस्तों प्लांट की जो लीफ होती है वो ग्रीन दिखाई देती है क्योंकि दोस्तों इसमें ग्रीन पिगमेंट होता है जिसमें दोस्तों मैग्नीशियम होता है, ये भी आपसे सवाल पूछा जाता है। अब आपको बताना है दोस्तों काउ मिल्क जो होता है दोस्तों कई बार आपको थोड़ा सा येलो कलर का दिखता है, वो क्यों दिखता है दोस्तों, ये हमने क्लास में कवर किया है, अगर आपने क्लास अच्छे से देखी हुई है सारी तो दोस्तों आप डेफिनेटली इसका आंसर बता पाएंगे। ये कमेंट करके बताना है आपको कि काउ मिल्क जो है दोस्तों वो थोड़ा सा येलोइश क्यों दिखता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन के लिए बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल, which metal sulphate composed of potassium, aluminium and sulphate ion in the ratio of one is to one is to one is to two, ठीक है, plays a role as a flame retardant, a mordant and a astringent. एक इस टू एक इस टू दो, यहां पर दोस्तों के अनुपात में पोटेशियम, एल्यूमिनियम और सल्फेट आयनों से बना कौन सा धातु सल्फेट एक ज्वाला मंदक, एक रंग बंधक और एक स्तमक के रूप में भी भूमिका निभाता है? जिप्सम, पोटाश एलम, एप्सम सॉल्ट और सेलेस्टाइट। जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से। तो यहाँ पे दोस्तों जितने लोग पोटाश एलम कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चले आगे की तरफ, ठीक है। तो दोस्तों आपसे कई बार फॉर्मूला भी पूछ लिया जाता है कि इसका फॉर्मूला क्या होगा, फटाफट से बता दीजिए जल्दी जल्दी से। चलिए तो इसका फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, K two S O four A L two S O four whole thrice, ठीक है। पोटाश एलम का है दोस्तों, ध्यान से देख लीजिए, K two S O four A L two S O four whole thrice इसका फॉर्मूला होता है। जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, C A S O four C S O four dot two H two O दोस्तों जिप्सम हो जाता है। इसी को हाफ कर दूंगा तो प्लास्टर ऑफ पेरिस हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, ये दोस्तों K two S O four A L two S O four whole thrice है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, who among the following Indian playback singer hold the Guinness World Record for singing the highest number for songs in one day. दोस्तों आपको बताना है यहाँ पे निम्नलिखित में से किस भारतीय यहाँ पे पार्श्व गायक के नाम एक दिन में सबसे अधिक गाने गाने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है। अलका याग्निक, कुमार सानू, कविता कृष्णमूर्ति और उदित नारायण। फटाफट से सभी लोग बताएंगे दोस्तों एक दिन में सबसे ज्यादा गाना गाने का रिकॉर्ड किसके पास है।
ठीक है, यहाँ पर आ रहा है सर, होना चाहिए। ठीक है, बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग यहाँ पे कुमार सानू कुमार सानू कह रहे हैं दोस्तों, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे की तरफ। ठीक है, कुमार सानू जी के पास है दोस्तों, इन्हों के पास दोस्तों जो रिकॉर्ड है वो 28 सॉन्ग इन अ डे, कितने दोस्तों, 28 सॉन्ग इन अ डे है इनके पास, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है कुमार सानू जी के पास। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल, how many seats were reserved scheduled tribe in Lok Sabha for the 2019 general election. दोस्तों 2019 में आम चुनाव के लिए लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित थी? छियालीस, तिरालीस, सैंतालीस और पैंतालीस। फटाफट से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे 47, ओके ठीक है दोस्तों, जितने लोग 47 47 कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा 47। अगर मैं लोकसभा की बात करता हूँ दोस्तों, इसको हम लोग लोअर हाउस या फिर काउंसिल ऑफ पीपल भी कहते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्या बोलते हैं दोस्तों, काउंसिल ऑफ पीपल भी कहते हैं दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों एक सवाल पूछा जाता है कौन से अनुच्छेद में, अनुच्छेद इक्यासी में इसका मेंबर बनना है दोस्तों, कम से कम दोस्तों 25 साल की उम्र होनी चाहिए आपकी। दोस्तों इसमें मैक्सिमम सीट 550 की होती है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, इनका कार्यकाल 5 साल का होता है। ठीक है, और अभी दोस्तों 17वीं लोकसभा चल रही है। ठीक है, पहले स्पीकर दोस्तों कौन थे दोस्तों, पहले स्पीकर की अगर हम बात करें जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर जी थे। ठीक है, अगर मैं बात करता हूं दोस्तों यहां पर पहले डिप्यूटी स्पीकर कौन थे दोस्तों, डिप्यूटी स्पीकर की अगर हम बात करें एम ए अयंगर, कौन दोस्तों, एम ए अयंगर थे, ये भी आपको याद रखना है। अभी करंट में, करंट में कौन है दोस्तों, करंट में अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे है ओम बिरला जी, जो कि दोस्तों कोटा राजस्थान को बिलोंग करते हैं। ठीक है, चले आगे की तरफ। तो दोस्तों कुछ ऐसी डिटेल्स है जो आपसे पूछ ली जाती है। अगले क्वेश्चन पढ़ते दोस्तों, लेकिन उससे पहले फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, एक बार शेयर करेंगे और लाइक करते हुए चलेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, members of public account committee are elected for a period of. दोस्तों यहां पर लोक लेखा समिति के सदस्य किस अवधि के लिए चुने जाते हैं? एक साल के लिए, दो साल के लिए, पांच साल के लिए और तीन साल के लिए। फटाफट से बताइए दोस्तों कितने साल के लिए चुने जाते हैं। ठीक है, यहां पर कह रहे सर एक साल के लिए, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर होना चाहिए एक साल के लिए, एक साल के लिए, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा पीएसी के लिए। ठीक है, अब पीएसी में कितने मेंबर होते हैं दोस्तों, कई बार पूछा जाता है। पब्लिक अकाउंट कमेटी में दोस्तों 22 मेंबर होते हैं। कितने दोस्तों, 22 मेंबर होते हैं, जिसमें से दोस्तों लोकसभा के 15 मेंबर होते हैं और राज्यसभा के दोस्तों कितने, 7 मेंबर होते हैं। कितने दोस्तों, 7 मेंबर होते हैं, ये याद रखिएगा। एस्टीमेट कमेटी, एस्टीमेट कमेटी में दोस्तों सारे के सारे मेंबर जो होते हैं दोस्तों वो लोकसभा के होते हैं, राज्यसभा के नहीं होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला सवाल दोस्तों, पद्म विभूषण अवार्डी उमय सॉरी उमैलपुरम के शिवा Sivaraman is a dash player. दोस्तों पद्म विभूषण से सम्मानित उमैलपुरम के शिवरामन डैश एक वादक है, किसके? मृदंगम, वायलिन, तबला और हार्प। जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा।
ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, यहाँ पे सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं जितने लोग मृदंगम कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा मृदंगम, बहुत कम लोगों ने बताया है। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा मृदंगम। क्या होगा दोस्तों? मृदंगम यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, Which type of biome is located in the eastern North America, Western Europe and Northeast Asia? दोस्तों पूर्वी उत्तरी अमेरिका, पश्चिमी यूरोप और पूर्वोत्तर एशिया में किस प्रकार का जीवोम जो है स्थित है? Tropical rain forest biomes, coniferous forest biomes, aquatic biomes और डेसिडियस फॉरेस्ट बायोम्स। फटाफट से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे नहीं नहीं, चले तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो फोर ऑप्शन होगा वो करेक्ट आंसर होगा। जितने लोग फोर बता रहे हैं उनका करेक्ट आंसर है डेसिडियस फॉरेस्ट बायोम यहाँ पे करेक्ट होगा, पर्णपाती वन जीवोम। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा, the famous Jhaveri sister are associated with dash classical dance form. प्रसिद्ध झावेरी बहनें डैश शास्त्रीय नृत्य रूप से जुड़ी हुई हैं। क्या वो ओडिसी से हैं, भरतनाट्यम से, मणिपुरी से, कथक से? दोस्तों I hope ये दोस्तों एक गलत नहीं होना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों फटाफट से आंसर करेंगे। आ, मणिपुरी, मणिपुरी, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, क्या मणिपुरी यहाँ पे करेक्ट आंसर है या फिर नहीं है? तो दोस्तों जितने लोग मणिपुरी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, मणिपुरी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। मणिपुरी कहाँ का है दोस्तों? मणिपुर का है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, और दोस्तों ये सवाल जो है SSC में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, Which Indian dancer was awarded the French Palme d'Or by the French government in 1977? किस भारतीय नृत्यांगना को 1977 में फ्रांसीसी सरकार द्वारा फ्रेंच पाल्मे डियोर से सम्मानित किया गया था? चित्रा विश्वरम या उपाली ओपराजिता, मल्लिका साराभाई और काव्या माधवन। जल्दी से सभी लोग बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है, यहाँ पर मल्लिका साराभाई, मल्लिका साराभाई, तो दोस्तों जितने लोग मल्लिका साराभाई कह रहे हैं दोस्तों इनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। मल्लिका साराभाई ने दोस्तों पहला जो अवार्ड इनको दिया गया था दोस्तों 1977 में दिया गया था, फ्रेंच पाल्मे डियोर अवार्ड, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, the proportion sorry the proportion of small increase in income which will lead to increase consumption expenditure is known as. दोस्तों आय में छोटी वृद्धि का अनुपात जो खपत व्यय में वृद्धि का कारण बनता है उसे डैश के रूप में जाना जाता है। Marginal consumption efficiency, marginal propensity to consume, marginal efficiency income, marginal propensity to save. फटाफट से सभी लोग बताएंगे दोस्तों। कई बार होता है कि इनकम में थोड़ा सा वृद्धि होने की वजह से कंजप्शन भी बढ़ जाता है, उसको हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नंबर बी ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग बी बी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर बी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, सीमांत उपभोक्ता प्रवृत्ति। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, what test is used where the elements present in the compound are converted from covalent form into the ionic form by fusing the compound with sodium metal. दोस्तों जहां यौगिक में मौजूद तत्व सहसंयोजक रूप से आयनिक रूप में यौगिक को सोडियम धातु के साथ फ्यूज करके परिवर्तित किया जाता है, इसे दोस्तों आ, किस परीक्षण का उपयोग किया जाता है? फ्लेम टेस्ट या फिर दोस्तों डीडीमर टेस्ट, ब्लड टेस्ट या दोस्तों लैसेग्नेस टेस्ट। दोस्तों साइंस के सवाल जो है दोस्तों सीजीएल में हर एक दिन दोस्तों तीन से चार क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है, जिसमें दोस्तों केमिस्ट्री बहुत ज्यादा पूछी गई थी, फॉर्मूले पूछे गए थे, फिर उसके बाद दोस्तों धीरे धीरे फिजिक्स में भी आ गए थे और डेट्स दोस्तों ईयर जरूर पूछे गए थे कहीं ना कहीं। ठीक है, जैसे गेलुसेक लॉ ने दोस्तों गेलुसेक लॉ कब दिया, ठीक है, सॉरी गेलुसेक ने गेलुसेक लॉ किस वर्ष में दिया, अठारह सौ आठ में दिया था, यह सवाल आपसे पूछा गया था। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नंबर हो जाएगा दोस्तों नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे दोस्तों होगा लेसेंगेस टेस्ट, यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे करेक्ट होगा, लेसन का परीक्षण। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following is not a fundamental duty. दोस्तों आपको पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? To protect the natural environment दोस्तों, to abide by the constitution, to cast vote during election और दोस्तों to uphold and protect the unity and integrity of India. जल्दी से बताइए दोस्तों यहाँ पे मौलिक कर्तव्य कौन सा नहीं है, सभी लोग बताएंगे। To cast a vote, okay, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, टू कास्ट अ वोट यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं होगा। ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर थ्री थ्री उनका करेक्ट होगा। अब देखिए दोस्तों सवाल ये उठता है कि अगर ये मौलिक कर्तव्य नहीं है तो क्या है? तो दोस्तों ये लीगल राइट है। कैसा दोस्तों? लीगल राइट है। जैसे प्रॉपर्टी, राइट टू प्रॉपर्टी दोस्तों पहले फंडामेंटल राइट हुआ करती थी, अब क्या है दोस्तों लीगल राइट है, ये आपको ध्यान रखना है, कानूनी अधिकार जिसको हम कहते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों पहले कास्ट दोस्तों वोट करने की कितनी एज थी, इक्कीस साल थी, बाद में इसको दोस्तों घटाकर कितनी कर दी गई, अठारह कर दी गई। कौन से संशोधन से? Sixty first constitutional amendment act nineteen eighty nine से, ये भी आपको याद रखना है, ये भी पूछा जाता है। ठीक है, चले आगे की तरफ। अच्छा दोस्तों फंडामेंटल ड्यूटी ली कहां से गई है? यूएसएसआर से ली गई है। ठीक है, कौन सी कमेटी ने सजेस्ट किया था? सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने। किसने दोस्तों? सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने किया था। कौन से भाग में दोस्तों? तो भाग चार में है, चार ए में है, ये याद रखिएगा। कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद इक्यावन ए में है। ठीक है, कितने दोस्तों फंडामेंटल ड्यूटीज हैं? तो ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटीज है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, ये दोस्तों ऐसे क्वेश्चंस आपसे बनते हैं और आप पूछ पूछा भी जा सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों which type of radiation designated a part of the electromagnetic spectrum with frequencies approximately from 300 gigahertz to 3 kilohertz uh, और equivalent wavelength approximately to 1 M M to hundred kilometre. दोस्तों किस प्रकार की विकिरण आपको विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम में एक भाग को लगभग 300 गीगा हर्ट्ज से लेकर 3 किलो हर्ट्ज या फिर समक्ष तरंग दैर्घ्य लगभग 1 मिलीमीटर से 100 किलोमीटर तक की आवृत्तियों के साथ निर्दिष्टित करता है? माइक्रोवेव, इंफ्रारेड, रेडियो और आपसे अल्ट्रावायलेट रेज। कौन सी दोस्तों यहाँ पे रेज होगी? आपको रेंज दे रखा है, आपको बस बताना है कि कौन सी होगी। तो सबके अलग अलग आ रहे हैं दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर रेडियो वेव कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। रेडियो वेव यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, रेडियो वेव्स यहाँ पर करेक्ट होगा। माइक्रो कितना होता है दोस्तों? 300 गीगा हर्ट्ज से दोस्तों 300 मेगा हर्ट्ज तक होता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा था R M I V U X G, ये दोस्तों ट्रिक पढ़ी थी, रेडियो वेव, ठीक है, माइक्रोवेव, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड वेव्स, क्या दोस्तों इंफ्रारेड, ठीक है, विजिबल, क्या दोस्तों विजिबल, ठीक है, अल्ट्रा, अल्ट्रावायलेट, ठीक है, एक्सरे, एक्सरे और गामा रे। गामा रे की दोस्तों इसमें क्या होगी, सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी और रेडियो वेव की सबसे ज्यादा दोस्तों वेवलेंथ होगी। अगर रेडियो वेव से आप दोस्तों राइट हैंड साइड की तरफ जाओगे, मतलब माइक्रो इंफ्रा, तो दोस्तों इसमें क्या होगा, वेवलेंथ कम होती जाएगी। और जबकि दोस्तों गामा रे से आप दोस्तों लेफ्ट हैंड साइड की तरफ आओगे, एक्सरे अल्ट्रा, तो ये दोस्तों डिक्रीज होते हुए चली जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, waiting for a visa is an autobiography work of which of the following leaders of India. दोस्तों वेटिंग फॉर वीजा भारत के निम्नलिखित में से किस नेता की एक आत्मकथा कृति है? क्या वो भगत सिंह की है, या फिर बिपिन चंद्रपाल की है, भीमराव रामजी अंबेडकर, या दोस्तों लाला लाजपत राय जी की है? फटाफट से सभी लोग आंसर बताएंगे यहां पर कि ये किसकी पुस्तक है। ठीक है, यहाँ पर बहुत बढ़िया दोस्तों, B R Ambedkar ji, B R Ambedkar ji, तो इनका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों बी आर अंबेडकर जी। इनका जन्म कब हुआ था दोस्तों? 1891 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? महू में हुआ था। महू कहाँ पर है? एमपी में है। इनको दोस्तों फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, भारत भारतीय संविधान के जनक कहलाते हैं दोस्तों, फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ये भी आपको याद रखना है दोस्तों। ये चेयरमैन भी थे किसके? ड्राफ्टिंग कमेटी के दोस्तों, ठीक है, ड्राफ्टिंग कमेटी के दोस्तों ये चेयरमैन भी थे। ड्राफ्टिंग कमेटी फॉर्म कब हुई थी? उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी, ये भी याद रखेंगे। कितने मेंबर थे दोस्तों इसमें? छह मेंबर थे क्या दोस्तों? चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन में, या सात मेंबर थे? फटाफट बताइए, छह मेंबर थे या सात मेंबर? जल्दी जल्दी से सब लोग कमेंट करके बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है, क्लास ओवर होने के बाद। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, which state does a Brahmaputra river enters when it takes U turn at Namcha Barwa. दोस्तों नामचा बरवा से यू टर्न लेने पर ब्रह्मपुत्र नदी किस राज्य में प्रवेश करती है? मिजोरम, असम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। देखिए दोस्तों क्वेश्चन पूछने का थोड़ा सा तरीका अलग है, ठीक है, डायरेक्टली नहीं पूछ रहा है आपसे, थोड़ा सा घुमा के। तो दोस्तों बिल्कुल अरुणाचल प्रदेश जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
दोस्तों अगर ब्रह्मपुत्र की बात करता हूं दोस्तों, ये कहां से निकलती है? चेम युंगदुंग से। कहां से दोस्तों? चेम युंगदुंग से निकलती है। कहां पे दोस्तों? नियर मानसरोवर लेक, ठीक है, मानसरोवर लेक कहां पे दोस्तों? तिब्बत। तिब्बत में दोस्तों इसको किस नाम से जानते हैं दोस्तों? यारलंग सांगपो के नाम से जानते हैं, यारलंग सांगपो। फिर दोस्तों ये नामचा बरवा से, जो कि प्रश्न में बोला गया है कि नाम, नामचा बरवा से ये टर्न लेती है, यू टर्न, और दोस्तों भारत में एंटर करती है और अरुणाचल प्रदेश में, कहाँ दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है, जहाँ पे दोस्तों इसको दियांग और सियांग कहते हैं। क्या दोस्तों? दियांग और सियांग कहते हैं। अच्छा दोस्तों अगर हम बात करें फिर उसके बाद दोस्तों ये असम में जाती है, असम में इसको ब्रह्मपुत्र के ही नाम से जानते हैं दोस्तों। किस नाम से? ब्रह्मपुत्र के नाम से जानते हैं। और इसी ब्रह्मपुत्र पे दोस्तों मजूली आइलैंड है असम में। कहाँ दोस्तों? मजूली आइलैंड है, ये आपको याद रखना है। फिर दोस्तों असम में ही एक धुबरी, धुबरी करके दोस्तों एक जिला है, वहां से दोस्तों ये टर्न लेती है नीचे की तरफ और एंटर करती है बांग्लादेश में। कहां दोस्तों? बांग्लादेश में करती है। और बांग्लादेश में इसको जाना जाता है किस नाम से? जमुना। किस नाम से दोस्तों? जमुना। और दोस्तों ये भारत की सबसे बड़ी नदी है इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम, ठीक है। किस दोस्तों सबसे बड़ी नदी है in terms of volume. Length के टर्म में दोस्तों अगर हम बात करें तो वो गंगा नदी सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, Pandit Bhimsen Gurucharya Joshi was an Indian classical vocalist born in dash. दोस्तों आपसे पूछा गया पंडित भीमसेन जो गुरुराज गुरु आचार्य जोशी एक भारतीय शास्त्रीय गायक थे जिन्हें जिनका जन्म डैश में हुआ था, कर्नाटका में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में और महाराष्ट्र में। कहाँ पे हुआ था दोस्तों? फटाफट से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है दोस्तों, जितने लोग कर्नाटका कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, who wrote the famous novel the inheritance of loss? प्रसिद्ध उपन्यास द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस किसने लिखा था? अरुंधति रॉय, किरण देसाई, आर के नारायण और विक्रम सेठ। फटाफट से बताएंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कह रहे सर किरण देसाई होने चाहिए, ओके। तो दोस्तों जितने लोग किरण देसाई कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। यहाँ पर क्या हो जाएंगे? किरण देसाई। किरण देसाई को दोस्तों मैन बुकर प्राइज भी दिया गया था 2006 में। 2006 में दोस्तों ये मैन बुकर प्राइज से भी सम्मानित की गई थी, ये भी आपको याद रखना है। अरुंधति रॉय की दोस्तों एक किताब है यहाँ पे the God of small thing, the God of small thing के लिए दोस्तों इनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया था। कब दोस्तों ये किया गया था? 1997 में, ये याद रखिएगा। इनकी एक और किताब है दोस्तों अटमोस्ट हैप्पीनेस, अरुंधति रॉय की दोस्तों एक और किताब है अटमोस्ट हैप्पीनेस, बहुत ही फेमस है, ये भी आपको याद रखना है। विक्रम सेठ की दोस्तों कौन सी है? अ सूटेबल बॉय। कौन सी दोस्तों? अ सूटेबल बॉय जो है दोस्तों विक्रम सेठ की है, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन के लिए। चलिए अगले सवाल में बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए रहा दोस्तों, what is the number of players in a cricket team on the ground ठीक है दोस्तों, मैदान पर एक क्रिकेट टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? बहुत सिंपल सा सवाल है दोस्तों, चौदह, दस, ग्यारह, बारह, ये तो भूले से भी ना भूलेगा। तो यहाँ पर ग्यारह, ग्यारह, ठीक है दोस्तों, जितने लोग ग्यारह कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? यहाँ पे ग्यारह करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह दोस्तों आपको इसमें भी मिलेंगे, हॉकी में भी मिलेंगे, ठीक है, और फुटबॉल में भी मिलेंगे। फुटबॉल से याद आया दोस्तों, कुछ दिन पहले या फिर कुछ हफ्ते पहले अगर हम बात करते हैं तो फुटबॉल का दोस्तों यहाँ पे वर्ल्ड कप चला था, फीफा कप जिसको हम कहते हैं, ठीक है। फीफा का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? यहाँ पर जल्दी से बताइए, federation international the football association, ठीक है। अच्छा दोस्तों, पहली बार फीफा कप खेला गया था 1930 में खेला गया था, ठीक है दोस्तों। 2022 का कहाँ पर खेला गया? ये खेला गया दोस्तों कतर की कैपिटल दोहा में। कहाँ पे दोस्तों? कतर की कैपिटल दोहा में खेला गया, ठीक है। इसका दोस्तों मैस्कट शुभांकर क्या था दोस्तों? तो मैस्कट दोस्तों लाइव, क्या दोस्तों लाइव जो है दोस्तों इसका मैस्कट था। गोल्डन बूट दोस्तों, गोल्डन बूट किसे दिया गया? तो गोल्डन बूट दिया गया मबापे को। किसको दोस्तों? मबापे को दिया गया था। और गोल्डन बॉल, बॉल की अगर मैं बात करूं ये किसको दिया गया? लियोनल मेसी को दिया गया। किसको दोस्तों? लियोनल मेसी को दिया गया। और दोस्तों अगर हम बात करें लियोनल मेसी किस टीम से खेल प्रेजेंट करते हैं दोस्तों? अर्जेंटीना। और अर्जेंटीना ने ही दोस्तों फाइनल जीता था। किसको हराया था दोस्तों? फ्रांस को हराया था। पेनाल्टी में दोस्तों अर्जेंटीना ने इस गेम को जीत लिया था, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे, चलिए अगले सवाल बढ़ते दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए रहा दोस्तों, the guru of Kuchipudi dance Guru Vempati Chinna Satyam who was instrumental in getting classical status of Kuchipudi was conferred by which of the following awards in 1998। दोस्तों कुचिपुड़ी नृत्य के गुरु यहाँ पर गुरु वेम्पति चिन्ना सत्यम, जिन्होंने कुचिपुड़ी को शास्त्रीय दर्जा दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और 1998 में निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किए गए थे? क्या वो पद्मश्री से, पद्म विभूषण से, संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड या फिर दोस्तों पद्म भूषण? जल्दी से बताइए दोस्तों किस अवार्ड से ये सम्मानित किए गए थे? ठीक है, यहाँ पे पद्म भूषण, पद्म भूषण तो दोस्तों जितने लोग पद्म भूषण कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों? पद्म भूषण यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, in which sports are arrows use? दोस्तों तीर का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? सिंपल सा सवाल, फेंसिंग, शूटिंग, बॉक्सिंग और आर्चरी। जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे। आर्चरी, आर्चरी आंसर आ रहा है तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर आर्चरी, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमारे दोस्तों किस पड़ोसी देश का दोस्तों ये राष्ट्रीय खेल है आर्चरी? तो दोस्तों वो भूटान का है। किसका दोस्तों? भूटान का है। और भूटान का दोस्तों कैपिटल क्या है दोस्तों? थिम्पू है। और दोस्तों थिम्पू से पहले कौन सा कैपिटल था, ये आपसे दोस्तों सवाल पूछा गया था एग्जाम में, ठीक है, SSC में। पुनाखा इसके दोस्तों पहले कैपिटल थी, ठीक है। अब दोस्तों भूटान की अगर हम बात करें, इसकी करेंसी क्या है दोस्तों? नगुलतरम। क्या दोस्तों नगुलतरम है क्या? जल्दी जल्दी से बताइए। और दोस्तों यहाँ का पार्लियामेंट को सोगड़ू कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सोगड़ू कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, चलिए। और दोस्तों इनके फ्लैग में क्या है दोस्तों? एक ड्रैगन है जो कि अपने हाथ में क्या लिया है? ज्वेल्स। और ये भी सवाल पूछा जा चुका है SSC में कि जो भूटान के जो फ्लैग में ड्रैगन है उसके हाथ में क्या है, तो ज्वेल्स है, ठीक है। चलें आगे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला question, what is the number of player playing in a team of hockey match? लीजिए, एक हॉकी मैच में दोस्तों टीम में खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या कितनी है? बारह, नौ, दस, ग्यारह। तो इसमें तो बहुत बढ़िया, ग्यारह ग्यारह ग्यारह। तो दोस्तों जितने लोग ग्यारह कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नौ किसमें होते हैं दोस्तों? नौ खो खो में होते हैं क्या? खो खो में, ठीक है। सात किसमें होते हैं दोस्तों? कबड्डी में होते हैं। किसमें दोस्तों? कबड्डी में होते हैं, ठीक है। छह किसमें होते हैं दोस्तों? वॉलीबॉल में होते हैं। किसमें दोस्तों? वॉलीबॉल में होते हैं, ठीक है। पांच किसमें होते हैं दोस्तों? बास्केटबॉल में होते हैं। किसके दोस्तों? बास्केटबॉल में होते हैं। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, why sorry who recognise the element carbon, hydrogen and oxygen and oppose the phlogiston theory by the discovering the role of oxygen in combustion and respiration. दोस्तों कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तत्वों को किसने पहचान और दहन और श्वसन में ऑक्सीजन की भूमिका की खोज करके यहाँ पे फ्लोजिस्टन सिद्धांत का विरोध किया था? क्या वो एंटोनी लवॉइसर थे, जॉन डेल्टन, नील्स बोर और जोसेफ लुइस प्राउस्ट? फटाफट से बताइए दोस्तों। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक करेंगे और शेयर करते हुए चलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर कह रहे सर ऑप्शन नंबर, तो दोस्तों यहाँ पे सबके अलग अलग, लेकिन करेक्ट आंसर दोस्तों एंटोनी लवॉइसर, जितने लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर वन उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया एंटोनी लवॉइसर। अगले सवाल बढ़ते दोस्तों, अगला question, which English ecologist was, दोस्तों ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है। सभी लोग क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करेंगे, ठीक है। इस क्लास के बाद जो है कमेंट में आंसर करेंगे। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने दोस्तों मिक्स क्वेश्चन किए हैं फॉर SSC CHSL एग्जाम। और दोस्तों ये डेली क्लास होती है Monday to Friday, note down कर लीजिए दोस्तों, मंडे टू फ्राइडे ये क्लास चलती है, ठीक है। कब से कब तक दोस्तों ये चलती है दोस्तों 11 बजे से रात को 12 बजे। तो आप मेरे साथ यहाँ पे डेली जुड़ सकते हो। और दोस्तों इसकी पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगी, इसकी पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम पे, ठीक है। आपको टेलीग्राम पे जाना है at the rate Gaurav sir Testbook, क्या दोस्तों गौरव सर Testbook आपको सिर्फ सर्च करना है। वहां पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा दोस्तों, उसको ज्वाइन कर लेंगे और वहां पे उस दोस्तों आपको पीडीएफ मिल जाएगी। क्विजेस होते हैं वहां पे, पोल्स वगैरह क्रिएट किए जाते हैं और ठीक है दोस्तों वाईटी यूट्यूब सेशंस के दोस्तों आपको अपडेट्स वहां पर भी मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को करते हैं यहीं पे समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कमेंट करके ये भी बताइएगा दोस्तों कि आपको ऐसे और कौन सी भी क्लासेस चाहिए जो आपके लिए रिक्वायर्ड है। दोस्तों जीडी का एग्जाम जो है बहुत करीब आ चुका है, 10 तारीख से अब है, ठीक है। न्यू ईयर आने वाला है तो भाई न्यू ईयर में एक दो लोग भैया क्या होता है कि एक दो दिन का रेस्ट ले लेते हैं, ठीक है। तो उस समय भी थोड़ा सा ध्यान दे के चलिएगा क्योंकि अभी से आपको तैयारी रखनी है और एंजॉयमेंट थोड़ा सा अभी के लिए पॉज कर लेते हैं, फिर सिलेक्शन के बाद तो एंजॉयमेंट करना ही करना है, ठीक है। अपने सपनों को एक बार साकार कर लेते हैं, लोगों की उम्मीदें जो लगी हुई हैं घर में, किसी को अपने घर पर छोटे भाई की हेल्प करनी है, पापा मम्मी की हेल्प करनी है, खुद की हेल्प करनी है, तो उसको पहले पूरा कर लेते हैं, फिर उसके बाद करेंगे ये सब एंजॉय। तो चलिए दोस्तों रखते हैं इसको यहाँ पर समाप्त। और आपको क्या करना है, अपना ध्यान रखना है, अपनों का ध्यान रखना है और क्या करना है, पढ़ाई करते रहना है, ठीक है। मिलेंगे, अभी के लिए आपका दोस्त आपसे विदा लेता है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।